मूवी की शुरुआत में हम एक आदमी को देखते हैं, जो एक लड़की से कह रहा होता है, कि तुम जैसी भी हो बेहत खूबसूरत हो, बाकी सारी लड़कियां तुम से जलती हैं। फिर हम उस आदमी को उस लड़की के प्यूबिक हैर को क्लीन करते हुए देखते हैं, और वो कहता है कि अपनी मा को इस बारे में मत बताना कि मैंने तुम्हारे प्यूबिक शेव किये हैं। जैसी भी हैं कि किसने कहा था तुम्हें अपने वहां शेव करने को। जैसी भी हैं कि मुझे डर है कि कहीं बैरी तुम्हारी केनी छेनी ना बना दे। इसलिए तुम्हें अपने डैड के पास भेजना ही सैफ है। जैसी अपने डैड के पास पहुँच जाती है जो नासा में जॉब करता है और मिजास से काफी कड़क है। रास्ते में जजीरा को एक नाकेड लड़की का पोस्टर दिखता है जिसे वो गौर से देखती है लेकिन जैसे ही उसका डैड उसे घूरता है वो दुसरी तरफ मुंभ फेर लेती है। अगले दिन जब वो ब्रेकफास्ट करने आती है तो उसका डैड उसे जोरदार ठपड मारता है और उसे दूसरे कपड़े पहन के आने को कहता है। जजीरा रोते हुए वहां से भाग जाती है। पीछे से उसका डैड भी आता है और कहता है कि मैंने तुम्हें माफ किया। उसके पडोसी उनके घर आते हैं जिसमें च्रैविस उसकी वाइफ और उनका बेटा जैक होता है। वो सब मिलकर बाते करते हैं। जैक अपने डैड से जजीरा के साथ बैडमिंटन खेलने की पर्मीशन मांगता है। फिर वो दोनों बैडमिंटन खेलते हैं। अगले दिन जजीरा के डैड घर आकर कहते हैं कि तुम्हें कुछ दिनों के लिए जैक की बेबी सिटिंग करनी है। अगले दिन जजीरा जैक के घर जाती है। त जजीरा बात्रूम में जाती है और उसके पीरियड आ जाते हैं, फिर वो अपने डैड के साथ पैड खरीदने जाती है, वहाँ एक सेल्स गरल आती है और उसे एक पैड दिखा कर खरीदने के लिए कहती है, उसके डैड उससे पूच का है कि इसमें क्या खास बात है, इस पर व पहां एक लड़का जजीरा के नाम का मजाग बनाता है और उसके सामान को बिखेर देता है और वो निचे गिरे पैड को उठा कर हंसने लगता है जजीरा बाथरू में जाकर टिशू पेपर यूज करने लगती है क्योंकि उसका पैड लड़कों ने खराब कर दिया था एक टी जजीरा को घर से निकाल देता है जजीरा अपनी मा को फोन करती है और कहती है कि डैडी उसे टैंपोन यूज नहीं करने देते लेकिन उसकी मा भी उसके डैड की साइड लेती है अगले दिन वो फिर से जैक के घर पर वही मैगजीन पड़ती है और उसे चरम सुक की प्राप से सुनाई देती है और वो बाहर जाकर देखती है। उसके डैड अपनी गरल फ्रेंड थाना की केनी-छेनी बना रही होती है। फिर वो तीनों बाते करते हैं। थाना एक मॉडल है और थाना जजीरा का मेक अप करती है। उन दोनों के जाने के बाद वो ट्रैविस के पास आती है और उसे वही मैगजीन मागती है। वो बताती है कि उन मैगजीन की वज़ह से उसे चरम सुख की प्राप्ती होती है। ट्रैविस उसे वहां से भगा देता है। फिर ट्रैविस उसके घर के बाहर मैगजीन रखकर चला जाता है। जैक और जजीरा विंडो से देखते हैं कि हनीमून कपल वापस आ गए हैं. वो उनके घर अपनी कौक लेने जाते हैं. वो औरत अपना नाम मलीना बताती है और वो प्रेगनेंट है. घर आकर जजीरा अपने डैड को उस औरत के बारे में बताती है. उसका डैड कहता है कि उस अपना पेट कवर करके रखना चाहिए. फिर वो स्कूल चली जाती है. एक टीचर उस लैटर को एक स्टूडन से सब के सामने पढ़ने को कहती है. जिसके बाद सारे स्टूडन उसका मजाक उडाने लगते हैं. जिसमें एक थौमस नाम का लड़का भी होता है. लेकिन बाद ट्रैविस जजीरा से अपनी मैगजीन्स वापस मागता है. लेकिन फिर वो बेकाबू हो जाता है और जजीरा को देख उसके अर्मान जाग जाते हैं. वो जजीरा की केनी छेनी बनाना चाहता है और जब वो जजीरा के मौत के कुए में हाथ डालता है तो उसके हाथ में और थॉमस के पेरेंस उन्हें अकेला छोड़ कर सोने चले जाते हैं और थॉमस जजीरा के साथ शुरू हो जाता है। टेंपो और रेजर लाकर देता है और पूछता है कि तुम कहां था शेव करोगी। वो उससे पूछता है कि क्या वो उसकी शेव कर सकता है और अगले पल हम थॉमस को जजीरा की शेव करते हुए देखते हैं। थॉमस कहता है कि तुम कमाल की लग रही हो। काम खतम होने के बा उसे उसके साथ दिनर करने को कहते हैं। वो घर से दूर एक रेस्टोरेंट में आते हैं ताकि ट्रैविस को कोई पहचान ना सके। उसका अपने बॉइफ्रेंट के साथ ग्रैक अप हो गया है और वो बहुत ही खराब आदमी था। अब वो बिलकुल अकेली हो गई है। थॉमस जजीरा को कॉल करके उसे मिलने के लिए कहता है। लेकिन जजीरा बताती है कि मेरे डैट तुम्हें बिलकुल भी पसंद नहीं कर आता है फिर जजीरा मान जाती है। थॉमस जजीरा की केनी छेनी बना देता है लेकिन जजीरा को बिलकुल भी मजा नहीं आता है। रात को ट्रैविस जजीरा के घर आता है और उससे जूट बोलता है कि वो कल सुबह इराग जाने वाला है। जजीरा उसे अंदर बुला ले दिन जजीरा च्रैविस के पास आती है और उसे उसकी मरी हुई बिल्ली देती है और बोलती है कि ये उसके डैड की कार के निचे आ गई थी। मरीना ट्रैविस को जजीरा से बात करते हुए देखती है, तो वो बाहर आती है, लेकिन वो निचे गिर जाती है, जिससे खून निकलने लगता है.